हेलो डियर स्टूरेंट्स, वेलकम तू माई चैनल एक्सिलेंट इंग्लिश जोन, तो आज मैं फिर लेकर आई हूँ आपको नेक्स्ट पोईम 11th क्लास इपी बोर्ड की, जो है वाई स्कॉलर, कंपोस्ट वाई गोवर्ट साउदे, पिछली लेक्चर में मैंने फस्ट पोईम को डश्क्राइब किया था, बर्सी, जो बहुत इंपॉर्टन कोईम है, लाइक डाइडिक पोईम, तो देखे, यह जो पोईम है वाई स्कॉलर, जो इस्कॉलर, इस्कॉलर मींस होता है विद्वान, तो यहां बर्वर्ट साउदे, इस्कॉलर की फीलिंस को एक्स्प्रेस कर करते हैं वो बताते हैं कि विद्वान का जीवन क्या होता है वो क्या महसूस करता है किसमें अपना समय वैटीद करता है कैसे अपना जीवन बुजारता है तो यहां पर रौवर्ट साव देख स्वयं एक स्कॉलर करूप धार करते हैं देखिए चैनल आइडिया और दगोई मैं इसलिए देती है कि इससे आप वह सुर्ण समरी भी हो जाती है और उसके बाद मैं लेसन को एक स्पिंट भी कर देखिए हैं तो हम देखते हैं कि दब पोईम डैस्ट्राइट्स दा इंपोर्टेंस ओव बुक्स क्या डैस्ट्राइट करता है यह जो पोईम है यह बुक्स का इंपोइम्स जो किताबों का महत्तो है वाइट ऑथर्स किसके दौरा लिखी गहीं ग्रीट ऑथर्स इन अवर लाइफ हमारे जीवन ने तो यह कुएम हमें बताती है कि हमारे जीवन में महाल लोगों दवारा महाल लेखों द्वारा लिखी हुई पर बुक्स का क्या इंपो प्राजिन समय के महां लेकों कि प्रती अपने प्राजिन समय के महां लेकों कि प्रती अपनी फिलिंग्स को व्यक्त करता है और महां लेकों के प्रती अपनी फिलिंग्स को दर साथा तो देखिए प्राजिन समय के महां लेकों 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 कि प्रती अपनी फिलिंग्स को व्यक्त करता है अपने दिनों को प्राजिन समय के महां लेकों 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 किताबों में अपना सारा देल स्पैंट करना पसंद करता है और वह जब उन किताबों को पढ़ता है तो उन किताबों के प्रती कैसा हो जाता है ग्रेटफुल करताग्य हो जाता है तो वो उन किताबों के प्रती करताग्य हो जाता है और for the lesson, किसके प्लिये, उन सिख्षाओं के लिए, जो he has learned from them, जो उसमें उन किताबों को पढ़कर सीखी है, तो कहते हैं कि जो श्कॉलर होता है, वो अपना सारा दिन, सारा समय, अच्छे लेखकों की, महालेखकों की किताबों की, उसका अपनी में spend करना पसंद करता है, और जब उन किताबों को पढ़ता है, और उन किताबों से जो सिख्षा दुरण करता है, उसके प्लती वो बहुती, ग्रेटफुल हो जाता है, यह हो जाता है, He hopes that, वो है आसा करता है कि, after his death, कि अपनी म्रत्यों के बाद, जब वो मर जाए, अपनी म्रत्यों के बाद, He will be in the company of the great writers, वो भी क्या होगा, उन महा लेकों की संगती में होगा, Of the past, प्राचिन समय के, वो सोचता है, कि जिस तर ऐसे, इस समय प्रजेंट में, मैं जो एक द्वान हूं, वो क्या करता हूं, कि प्राचिन समय के लेकों की किताबों को पढ़कर उन्हें याद करता हूं, तो जब मैं मर जाओं, तो मैं भी उन महान लेकों की संगती में हो जाओं, मैं उन महान लेकों की, प्राचिन समय के उन महान लेकों की साथ सामिल हो जाओं, and he also will be remembered वो सोचता है कि वो है भी सामिक हो जाएगा और उसे भी याद किया जाएगा in this burnish अंसाम में like the great writers of the past जिस तरह से प्राचिन समय की महालेकों को अभी हम याद करते हैं वो आशा करता है कि he also will be remembered उसे भी याद किया जाएगा जब वो मड़ जाएगा तो मुरत्तिन के बार उसे भी उन महालेकों के साथ याद किया जाएगा जिसे मैं आज ही याद कर रहा हूँ तो इस तरह से Robert Saudi scholar की feelings को बताते हैं और वो कहते हैं कि द्वान मुता है उसका जीवन कैसे गुजरता है वो जीवन में किया करता है किस से अपना जीवन अलावे अपना सुफ्ध बाढ़ता है किस की गोड़ों को घिरहन करता है ईस तरह से यह अपना सारा जीवन जो scholars होते हैं वो अपना सारा जीवन books पर बिता देते हैं वो बुक्स जो प्राचिन समय के लिवकों ने लिखी हैं और उनके प्रती बहुत ही किर्दग्यों हो जाते हैं क्योंकि उन्होंने जो सीखा वा प्राचिन लिवकों द्वारा लिखी हुई किताबों की दियन होती है इसलिए वो उन किताबों का बहुत आपाव्यक्त करते हैं और लेखा कहता है कि हर विद्वान यहीं चाहता है कि उसे भी मलने के बाद नहीं विद्वानों की तरह यार किया जाए तो यह इच्छा करता है रॉबर्स साम दे तो यह पोईम की सौर संबरी हो गई और सेंटर आइडिया गी हो गया अब मैं इसकी पोईम को पढ़ाऊंगी लाइन बाई लाइन तो आप इसको इस के अश्पनेशन को सुनेंगे तो देखिए जो इश्कॉला है वो क्या कहता है है कि माइड इस फर्स इस थेंजा देखिए यह फोईम और स्थिंजा थेवन नाइ इस स्थेंजा सिस्प्लाइन इस स्थिखने रही है तो दिखिए क्या कहता है My days among the dead are past Around me I behold Wherever these causal eyes Cast the mighty minds of old My never failing friends are they With whom I converse day by day तो first strenya में क्या कहता है Poet कहता है My days among the dead are past मेरे जो दिल है किसके साथ among the dead Dead means dead The great writer of the past Who are now dead प्राचिन समेटी वो महालेकर जो मर चुके हैं उन लेकरों द्वारा लिखी हुई किताबों के साथ मेरा देन व्यतीत होता है Around me Around me अपने चार ओर I behold मैं देखता हूँ The old means होता है देखना क्या देखता हूँ Wherever these cause of lives are cast Wherever जहां भी मेरी ये आकस्मत आखे पढ़ती है वहां मैं किने देखता हूँ The mighty minds of old प्राचिन समेट प्राचिन लेकरों द्वारा लिखी हुई किताबों को Mighty minds उने विद्वान लेकरों द्वारा लिखे हुई उन ग्रिंथों को किताबों को ही देखता हूँ जहां भी मेरी नजरे पढ़ती है My never failing friends are day वो किताब मेरी never failing friends हैं कभी न अशखल होने वाली मित्र हैं हमेजा मेरे साथ रहती हैं With whom I converse day by day जिनके साथ मैं दिन प्रति दिन क्या करता हूँ Converse बाते करता हूँ उनकी अच्छायों को ग्रह करता हूँ और उनसे सहमत होता हूँ इस तरह से मेरा सारा दिन उन किताब के साथ ही spend होता है Seeking distance जो है With them I take delight in will And seek relief in woe And while I understand and feel How much to them I woe My cheeks have often been bedowed With tears of thoughtful gratitude तो इस स्थेन्या में कहता है कभी कहता कि With them I delight उनकी साथ मुझे क्या मिलता है Delight, आनन्द मिलता है In real जब मैं खुष होता हूँ तो मुझे उनसे और आनन्द प्राप्त होता है And seek relief in woe और जब मैं woe में होता हूँ कष्ट में होता हूँ तो इनी किताबों में मैं really खुषता हूँ आराम खुषता हूँ तो इनी किताबों से मुझे शुख मिलता है और इनी किताबों से मुझे दुख में आराम मिलता है And while I understand or जब मैं समझता हूँ and feel महसूच करता हूँ कि how much to them I owe कि मैं इन कितावों का कितना ओ करजदार मुरिणी हूँ My cheeks have often been bad old तो मेरे जो गाल हैं वो often अफसर क्या हो जाते हैं Bad old, गीले हो जाते हैं with tears of thoughtful gratitude जब मैं अपने विचारों में कृता किता को लाता हूँ कि एहसान को लाता हूँ कि इन कितावों का मुझके मुझक रिखतना और से तो किर्ताग्रता के आस्मों से मेरी गाल वीले वह जाते हैं मैं गरगण हो जाता हूँ यह सोच कर कि आज मैं जो कुछ भी हूँ इन किताबं की वजह से ही, तो एक विद्वान का जीवन, जो श्कॉलर का लाइफ होता है, वो ग्रेट राइटर्स के वर्क से ही बनता है, इसलिए इसकॉलर हमेशा जो प्राचिन समय की महाल लेखक है, उनके प्रती हमेशा अभारी रहता है, Third stanza जो है, my thoughts are with the dead, with them I live in long past years, their virtues love, their faults condemn, partake their hopes and fears, and from their lessons seek and find an instruction with an humble mind. My thoughts are with the dead, कहते हैं कि मेरे जो विचार हैं हमेशा उन इम्रेट लेखकों की विचारों से सहमत रहते हैं, with them उनके साथ I live in long past years, जब मैं उनकी लिखे हुई works को पढ़ता हूँ, और प्राचिन समय की वारे में पढ़ता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है, जैसे कि मैं अभी उनके साथ जी रहा हूँ, और मैं प्राचिन समय में पहुच जाता हूँ, मुझे लगनी लगता है, कि मैं प्राचिन समय में जी रहा हूं, दियर वर्जीूज लव, उनके जो वर्जीूज हैं साथ बुड़ोने मैं पशन करता हूं, और दियर फाल्स कंडेंग, और उनके फाल्स दोसों की कंडेंग आलुचना करता हूं, पार्टिक दियर होप सेंग फियर्स, और उनकी जो आसाएं हैं, होप सेंग फियर् करता हूं उसमें भागीदारी वन्यत देता हूं and from their lessons और उनसे जो सिछाएं मैं सीख प्राप्त करता हूं and find instruction with a humble mind और उनके तावों से जो मैं सिछाएं प्राप्त करता हूं और जो find instruction निर्देश प्राप्त करता हूं उसे विद एक humble mind humble mind से humble था बिनम्र बिनम्र माइंड से बिनम्र मन से उन्हें ग्राण करता हूं तुम्हें उनके तावों से सब कुछ सीखता हूं last question जा मैं कहता है my hopes are with the dead my hopes are with the dead and my place with them will be and I with them shall travel on through all future routine yet leaving here our name I trust that will not perish in the dust my hopes are with the dead मेरी जो आसाएं हैं हम यसा मृत लोगों के साथ रहती हैं और एनन सीक्र ही my place with them will be मेरा इस्थान भी उन्हें के साथ होगा and I with them shall travel on और आने वाले भरिश्च में through all future routine आने वाले भरिश्च में में उनके साथ travel करूंगा यात्रा करूंगा we are believing here our name उनके साथ में वहां यात्रा करूंगा और यहां में अपना नाम छोड़ जाओंगा आइं ट्रस्ट मुझे विश्वास है that will not perish अंदा डस्ट होता है नस्ट हो जाना मुझे विश्वास है कि मेरा यह नाम भूल मैं नस्ट नहीं होगा मुझे भी इसी तरह से याद किया जाएगा जैसे कि मैं प्राचिन लेखकों को याद करता हूँ तो देखिए इस पोएम में आपने दिखा कि किस तरह से पोएट रॉबर्ट साओदे जो एक स्कॉलर को रूप एजिम करते हैं और एक स्कॉलर की फीलिंग्स व्यक्त करते हैं वो कहते हैं कि scholar का जो life होता है पूरा वो पूरी महान प्राचीन समय के महान लेखकों की books में ही व्यतीज होता है वही उसकी सबसे अची friend होती हैं वही सोग्ष में उसका साथ देती हैं वही उसकी never failing friends हैं और ये जो बुक्स हैं प्राचीन समय के लिखकों द्वारा इन सिर्फ एक स्कॉलर प्रिजेंट में जो स्कॉलर बनता है या मतलब एक विद्वान होता है वो इतना कोछ सीखता है कि उसके प्रतिवों हमेशा आवारी रहता है तो लेखा कहता है कि मैं भी ये कासा करता हूँ क मिकास में उन महल लिखों के साथ हो जाऊंग और सीखती ही जब मैं मर जांगा तो मैं उनके साथ याथ्रा करूँगा और जैसे कुछ वह एक समय अपना नाम यहां ठोड़ गए थे ऐसे मैं अपना नाम चोड़ जाऊंगा और जैसे व तो आपका यही हो गया और explanation आपको खुद करना है मैंने आपको explain कर दिया है पैस इस्टेंजास को आप उसको समझे और अपनी भासा में अपनी language में कि इंग्रिश में explain करना पड़ता है तो इंग्रिश में उसे explain करना सीखिए तो I hope आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आएगी तो अगर आपको यह वीडियो में अच्छी लगए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्ट्राइब करें और बला इतर प्रेस करना नापूने थैंक्स पर वचिं वीडियो